देखिए क्वेश्चन में सीरीज कुछ इस टाइप की है, one plus three upon one plus one plus five upon four plus one plus seven upon nine. देखो यहाँ वन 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 सब में प्लस है तो एंथ स्टेप में भी वन प्लस है। यहाँ पर तीन पाँच सात ऑड नंबर है तो ऊपर टू एन प्लस वन है, नीचे एन स्क्वायर है, ये आपका दिया हुआ है, ठीक है। ये पहला स्टेप है, ये दूसरा स्टेप है, तीसरा स्टेप है, सब इंटू में लिखे हुए हैं। और क्या ये रहे हैं कि इसको प्रूफ करना है कि एन स्क्वायर होता है। वही तरीका स्टेप वन में क्या करेंगे, step one for n is equal, देखो वैसे तो यहाँ पर एक ही स्टेप है, मल्टीप्लाई तो लिखा हुआ है ना सब, लेकिन चूंकि एक ब्रैकेट्स एक स्टेप, दो ब्रैकेट दो स्टेप, तीन ब्रैकेट, एन ब्रैकेट, सबको सॉल्व करके एन प्लस वन का होल स्क्वायर लाना है, ठीक है। देखो ध्यान से, अगर मैं एन को वन लिखता हूँ तो एल एच एस में पहला ब्रैकेट क्या आएगा, वन प्लस थ्री, यानी एल एच एस की वैल्यू फोर आ जाएगी। और अगर आर एच एस में लिख देता हूँ एन को वन तो क्या आएगा, वन प्लस वन का होल स्क्वायर, तभी फोर आ जाएगा। तो आप क्या कहेंगे कि L H S is equal to R H S, मतलब given statement is true for n is equal to one. Statement कुछ नहीं लिख रहा हूं मैं, वो लैंग्वेज आपने आप लिखेंगे, ठीक है। स्टेप टू पे क्या करना है, स्टेप टू में क्या करना है कि for n is equal to k, हम मान लेंगे let it is true for n is equal to k, लिखेंगे आप, आप ही ना शॉर्टकट मारिएगा, ठीक है। तो एन बराबर के के लिए सही है तो ये क्या इक्वेशन आएगा, one plus three upon one, one plus five upon four, last में आएगा one plus two k plus one upon k square, और इधर क्या आएगा के प्लस वन का होल स्क्वायर। ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन नंबर टू है। आप क्या करेंगे, n is equal to k plus one लिखेंगे। स्टेप थ्री में क्या करेंगे, for n is equal to k plus one, क्या तरीका हमने बताया कि आप इसका लेफ्ट हैंड साइड लो, एन को के प्लस वन लिखो, taking L H S of equation one, taking left hand side of equation one, n को के प्लस वन लिखना है। ये स्टेप क्या आएगा, one plus three upon one, one plus five upon four. अब जरा देखिए ध्यान से, लास्ट ब्रैकेट में जब वन प्लस तो रहेगा ही रहेगा, जरा सावधान, जब आप n को k प्लस वन लिखोगे ना तो जरा इस ब्रैकेट को खोलो, क्या आएगा ये, ये आएगा टू, n को लिखा k plus one plus one, तो जब ब्रैकेट खोलोगे तो टू के प्लस टू प्लस वन आएगा ना, तो ऊपर तो आ जाएगा टू के प्लस थ्री, है ना, और नीचे क्या आएगा के प्लस वन का होल स्क्वायर।
तो ये तो आपका लास्ट ब्रैकेट हुआ है ना। अब इसके पहले ब्रैकेट क्या होगा, तो वन तो रहेगा रहेगा, ये दो कम, दो दो कम हो रहा है ना, तीन में दो बढ़ा पाँच, पाँच में दो कम हुआ तीन, जिसमें दो कम करोगे तो आएगा टू के प्लस वन और नीचे आएगा के स्क्वायर। अब आप कहेंगे काहे को दिमाग लगा रहे थे भाई, यही स्टेप तो आएगा ना। दिमाग किससे लगा रहे थे कि मान लिया कहीं आपने मिस्टेक की होगी तो पकड़ में आ जाएगी ना। अब हम इक्वेशन टू को यूज़ कर रहे हैं, यूजिंग इक्वेशन टू, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या लिखेंगे, के प्लस वन का होल स्क्वायर, के प्लस वन का होल स्क्वायर। अगले ब्रैकेट में क्या है, one plus two k plus three upon k plus one का होल स्क्वायर। बस अब इसको सॉल्व करके आपको दिखा देना है ये क्या आना चाहिए। अगर मैं एन को के प्लस वन लिखता हूँ तो एक्चुअली यहाँ के प्लस टू आ जाएगा ना, तो के प्लस टू का होल स्क्वायर आना चाहिए। ठीक है, अब इसको ओपन करके सिंपली मैथमेटिकल सॉल्व कर लीजिए इसको, देखिए ध्यान से। तो ये है आपका के प्लस वन का होल स्क्वायर। अगले ब्रैकेट में जो आपने के प्लस वन का होल स्क्वायर एलसीएम लिया, यहाँ एलसीएम लिया के प्लस वन का होल स्क्वायर, तो यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ आएगा के प्लस वन का whole square plus two k plus three, और ये होल स्क्वायर कट गया। अब इस होल स्क्वायर खोलिए तो आएगा k square plus one plus two k plus two k plus three, तो ये लिखा है k square plus four k plus four, और ये देखो के प्लस टू का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, यही राइट हैंड साइड है। So it is true for n is equal to k plus one, it is also true for yes, it is true for all the values of n. ये थर्टीन क्वेश्चन नंबर है और आरडी का ये Ex.12 का सेकेंड पार्ट है। ये आरडी में Ex.12 का सेकेंड पार्ट है। ये एक्सरसाइज आरडी की 12.2 है। ठीक है, R.D.SHarma में जो न्यू एडिशन है उसकी हम बात कर रहे हैं। तो दिस इज क्वेश्चन नंबर।